नमस्कार, राधे राधे दोस्तों, awesome collectives में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि शीतला अष्टमी कब है, मुहूर्त और महत्व आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बेहद ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें ताकि इसी प्रकार की रोचक जानकारियाँ हम आप तक पहुँचाते रहें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, होली के बाद माँ दुर्गा के ही एक रूप शीतला माता की पूजा पाठ से जुड़ा यह त्यौहार काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। बच्चों को बीमारियों से दूर रखने के लिए और उनकी खुशहाली के लिए इस त्यौहार को मनाने की परंपरा वर्षों से चली आ रही है। कुछ स्थानों पर शीतला अष्टमी को बसौड़ा भी कहा जाता है। इस दिन माता शीतला की बासी भोजन का भोग लगाने की परंपरा है और स्वयं भी प्रसाद के रूप में बासी भोजन ही करना होता है। इस वर्ष शीतला अष्टमी 25 मार्च शुक्रवार को पड़ रही है। दोस्तों, आइए जानते हैं शीतला अष्टमी का महत्व क्या है। इस दिन माँ दुर्गा का ही स्वरूप मानी जाने वाली माता शीतला की विधि विधान से पूजा होती है। कुछ माताएं बच्चों की दीर्घायु और उन्हें रोग मुक्त रखने के लिए इस दिन व्रत भी रखती हैं। स्कंद पुराण में शीतला माता को चेचक, खसरा और हैजा जैसी संक्रामक बीमारियों से बचाने वाली देवी के रूप में माना गया है। कहते हैं कि इस दिन बासी भोजन का भोग लगाने और उसे अपने बच्चों के ऊपर से उतार कर काले कुत्ते को खिलाने से बच्चे इन मौसमी बीमारियों से दूर रहते हैं। दोस्तों, उत्तर भारत में इसे कहते हैं बासौड़ा। पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान व मध्य प्रदेश के कुछ समुदाय के लोग इस त्यौहार को बासौड़ा कहते हैं, जो कि बासी भोजन के नाम से लिया गया है। इस त्यौहार को मनाने के लिए लोग सप्तमी की रात को बासी भोजन तैयार कर लेते हैं और अगले दिन देवी को भोग लगाने के बाद ही स्वयं ग्रहण करते हैं। कहीं पर हलवा पूरी का भोग तैयार किया जाता है तो कुछ स्थानों पर गुलगुले बनाए जाते हैं। कुछ स्थानों पर गन्ने के रस की बनी खीर का भोग भी शीतला माता को लगाया जाता है। इस खीर को भी सप्तमी की रात को ही बना लेने का नियम है। दोस्तों, ये तो हुई बातें शीतला माता के महत्व के बारे में या फिर बासौड़ा के महत्व के बारे में। अब आइए जानते हैं शीतला अष्टमी का शुभ मुहूर्त कब है। दोस्तों, चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि प्रारंभ 25 मार्च 2022 को आधी रात के बाद दो बजकर उनचालीस मिनट से शुरू हो रही है। वहीं दो, दोस्तों चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि समापन हो रही है 26 मार्च 2022 को दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट पर समापन। दोस्तों आपको बता दें कि देवी शीतला गधे की सवारी करती हैं और उन्हें चार हाथ उन्हें चार हाथ से चित्रित किया गया है। एक हाथ में वो शुद्धिकरण का प्रतीक झाड़ू रखती हैं, दूसरे हाथ में शुद्ध और उपचार पानी से भरा एक बर्तन है। वहीं उनके तीसरे हाथ में वो औषधीय रूप में मूल्यवान नीम के पत्ते पेड़ की कुछ शाखाएं रखती हैं। तो चौथे हाथ में देवी अपने द्वारा नष्ट किए गए कीटाणुओं को इकट्ठा करने के लिए एक कूड़ेदान रखती हैं। दोस्तों शीतला माता भक्तों को ज्वार यानी कि बुखार से बचाती हैं। माता शीतला सभी कीटाणुओं को मिटा देती हैं और उन्हें कूड़ेदान में जमा कर देती हैं। बड़ी से बड़ी बीमारी जैसे चेचक, खसरा, ये सबसे रोगों से नियंत्रण है। इस दिन माता का आवाहन और सच्चे मन से पूजा करने से माँ की विशेष कृपा बनी रहती है और वे विभिन्न महामारी रोगों से भी बचाती हैं। तो दोस्तों भक्ति भाव से माँ शीतला की पूजा अर्चना करें और अपने घर में सुख समृद्धि और रोग को दूर भगाएं। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी आज की जानकारी? अगर आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।